क्वेश्चन नंबर सेकेंड भी सेम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जैसे भी है। इसमें कह रहा है कि कोण ए के अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपातों को सेक ए के पदों में, यानी सेक को छोड़ के जो अनुपात बच रहा है sine A, cos A, tan A और आपका कॉट ए और फिर कोसेक ए, सबको आपको किसमें कन्वर्ट करना है, सेक ए में। तो सबसे पहले हम साइन ए को कन्वर्ट करते हैं। तो आप जानते हैं फर्स्ट जो आइडेंटिटी होता है वो आपका क्या होता है, हम बिकॉज जान रहे हैं कि sine square theta plus cos square theta equals to क्या होता है, वन। इसी आइडेंटिटी से हम इसको कन्वर्ट करेंगे। तो इसकी सहायता से हम लिख सकते हैं sine square A plus cos square A is equals to one. तो हमको साइन ए को सेक में कन्वर्ट करना है, तो साइन ए को यहाँ पे रहने देंगे, साइन स्क्वायर ए प्लस से ट्रांसफर करेंगे तो हो जाएगा one minus cos square A. आप डायरेक्ट भी sine A equals to under root one minus जो कॉस स्क्वायर ए होता है वो भी यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे पूरा डिटेल्स में समझा रहा हूँ। तो sine square A equals to आप जानते हैं कॉस का जो फार्मूला होता है वन बाई क्या होता है, सेक ए। आप जरा ध्यान देंगे ऊपर दो घात है तो यहाँ भी क्या लगाएंगे, घात मतलब पावर। तो यहाँ पे sine square A is equal to हो जाएगा वन माइनस वन का स्क्वायर वन होगा और सेक का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, sec square A. This imply that sine square A is equal to, इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो क्या होगा आपका sec square A. Sec square A का वन में करेंगे तो ये हो जाएगा सेक स्क्वायर ए और माइनस वन। अब जरा ध्यान दें यहाँ पे जब आप स्क्वायर ट्रांसफर करते हैं तो कोई भी टर्म क्या हो जाता है आपका राइट हैंड साइड वाला टर्म अंडर रूट में हो जाता है। तो ये हो जाएगा आपका sec square A minus one by sec square A. अब ध्यान दें स्क्वायर से रूट क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। तो आपका साइन ए जो आ गया वो सेक ए में वैल्यू उसका हो गया sec square A minus one और बाई आपका सेक ए। ये आपका आ गया सी साइन ए किसमें कन्वर्ट हो गया, सेक ए में। अब हम सेकंड को देखते हैं। सेकंड आपके सेकंड नंबर पे क्या आता है आपका कॉस ए। कॉस ए को तो कुछ करना नहीं है, कॉस ए इक्वल्स टू क्या होता है वन बाई सेक ए। दूसरा कन्वर्ट हो गया। अब हम टेन को कन्वर्ट करते हैं। हम जानते हैं दूसरा जो आइडेंटिटी होता है वो sec square A is equals to क्या होता है one plus tan square A. आप ध्यान दीजिएगा मैं राइट हैंड साइड को पहले लेफ्ट हैंड साइड में लिख रहा हूँ। वन प्लस इसको लिख सकता हूँ tan square A equals to sec square A. तो टेन को हमको कन्वर्ट करना है सेक में, इसलिए टेन को रहने देंगे, यानी tan square A equals to sec square A minus one. जिसको भी डायरेक्ट फार्मूला पता है वो लिख सकता है। आपको जो फार्मूला वाला मैंने पार्ट बनाया तो उसमें बताया था कि टेन ए इक्वल्स टू आप डायरेक्ट क्या लिख सकते हैं, सेक ए माइनस वन। क्यों, स्क्वायर को जब हम राइट हैंड साइड में ट्रांसफर करते हैं तो वो किसमें हो जाता है, रूट में, यानी आपका टेन ए भी किसमें कन्वर्ट हो गया, सेक ए में। अब नेक्स्ट हम चलते हैं आगे। अब हम कॉट ए को कन्वर्ट करेंगे सेक ए के टर्म में। तो हम जानते हैं कॉट ए इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं, वन बाई टेन ए। और अभी हम लोगों ने टेन ए का फार्मूला निकाला है, टेन ए की जगह पे क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट में लिख सकते हैं आपका sec square A minus one. तो कॉट ए किसमें आपका कन्वर्ट हो गया, ए बी सेक ए में। वीडियो से संबंधित कोई सजेशन या कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। नेक्स्ट आपका सिर्फ बचा है अब कोसेक ए। तो कोसेक ए इक्वल्स टू हम क्या लिख सकते हैं, वन बाई साइन ए। अब हम सीधे यहाँ पे साइन ए को जो आप पीछे देखे होंगे, साइन ए को जो हम बदले थे सेक में, वो सीधे वहाँ पे क्या करेंगे, रखेंगे साइन ए के जगह पे। साइन ए की वैल्यू हमने क्या निकाला था, under root sec square A minus one by sec A. तो साइन ए की जगह पे सीधे यही वैल्यू हमको क्या करना है, पुट करना है। तो पुट करते हैं, this imply that one by under root में था sec square A minus one, आपको फिर सॉल्व नहीं करना है, बाई यहाँ पे क्या था सेक ए, सेक ए सबसे ऊपर चला जाएगा, यानी आपका यहाँ पे कोसेक ए इक्वल्स टू हो गया सेक ए सबसे ऊपर चला गया, sec A by under root sec square A minus one. तो ये लास्ट था, ये आपका सॉल्व हो गया। तो आई होप इसमें कन्फ्यूजन आपको नहीं होगा।